हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian. जैसा कि आपको पता है कि महामारी का प्रभाव बहुत ही गहरा पड़ा है अर्थव्यवस्था पे, बहुत सारे सेक्टर पे। शायद ही कोई ऐसा सेक्टर होगा जो कोरोना महामारी से अछूता है। लाखों लोगों ने अपनी नौकरियां खोई हैं, कंपनियां बंद हुई हैं, अर्थव्यवस्था पूरी तरह से पस्त है। इन सब के बीच में बहुत सारे इकोनॉमिस्ट और इंटेलेक्चुअल के द्वारा सरकार को बहुत सारे एडवाइस दिए जाते रहे हैं। इसमें एक एडवाइस ये भी था कि क्यों ना सरकार नोटों को छाप करके इकोनॉमी को रिवाइव करने के बारे में सोचे। यहाँ पे आज यानी कि 26 जुलाई को Nirmala Sitharaman, जो कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं और कॉरपोरेट मिनिस्टर भी हैं, उनके द्वारा ये साफ कर दिया गया है कि सरकार ऐसा कुछ भी प्लानिंग नहीं कर रही है कि करेंसी नोटों को छाप करके वो इकोनॉमी को रिवाइव करेगी। इंडिया टुडे का आर्टिकल देख सकते हैं आप, no plan to print currency notes to tide over economic crisis, Nirmala Sitharaman. यहाँ पे आपको पता होगा कि मानसून सत्र चल रहा है। यहाँ पे Nirmala Sitharaman से सवाल पूछा गया था कि क्या सरकार ऐसा कुछ प्लानिंग कर रही है, तो उसके रिप्लाई में Sitharaman ने कहा कि नहीं, हम ऐसा कुछ भी प्लानिंग नहीं कर रहे हैं। देखिए, इकोनॉमिक में जो है एक ऐसा सिचुएशन, अर्थशास्त्र में एक ऐसा सिचुएशन जहाँ पे सरकार नोट छाप करके जो है घाटा को इम्प्रूव करने की कोशिश करती है, जो भी सिचुएशन रहती है उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करती है, तो ये यहाँ पे मोनेटाइजेशन ऑफ द डेफिसिट कहलाता है इकोनॉमिक टर्म में। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, देखिए यहाँ पे, यानी कि घाटा का मुद्रीकरण। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसमें क्या करती है कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को डायरेक्टली प्राइमरी मार्केट से खरीद लेती है, ये यहाँ पे होता है। Nirmala Sitharaman के द्वारा और भी कुछ कुछ कहा गया, उन्होंने इस बात को स्वीकार किया। हालांकि ये जो जवाब इन्होंने दिया ये दूसरे क्वेश्चन को लेकर के दिया, लेकिन हम लोग इससे कनेक्ट कर सकते हैं इसको कि फाइनेंशियल ईयर 2020-21 में जो GDP है उसमें गिरावट आई थी 7.3% से, और साथ में उन्होंने ये भी माना कि ये जो गिरावट आई थी वो इसीलिए आई थी क्योंकि हमने COVID-19 के इम्पैक्ट को ठीक करने के लिए बहुत सारे मेजर्स अपनाए थे। उन्होंने ये भी कहा है यहाँ पे कि जो इकॉनमी है हमारी वो बहुत ही, उसका जो फंडामेंटल है, आधारभूत है, वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है, और हमने जो इतने सारे मेजर्स अपनाए हैं जिसमें कि आत्मनिर्भर भारत मिशन के तहत जो हमने इतना कुछ किया है वो काफ़ी ज़्यादा मदद कर रहा है इकॉनमी को और स्ट्रांग बनाने में, उसका जो फंडामेंटल है उसको और स्ट्रांग बनाने में। देखिए, अगर हम RBI के बारे में बात करें तो RBI का इसके ऊपर क्या रुख है। RBI यहाँ पे मान रही है कि सिचुएशन ठीक हो रही है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के अकॉर्डिंग कहा गया था 4 जून 2021 को उन्होंने प्रोजेक्ट किया था कि फाइनेंशियल ईयर 2021-22 में जो ग्रोथ है GDP का वो 9.5% होगा। इससे पहले जो है इस ग्रोथ को एज्यूम किया गया था 10.5%। तो कहीं ना कहीं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा ये कहा जा रहा है कि सिचुएशन जो है वो अंडर कंट्रोल हो रही है और ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि नए नोटों को छाप करके और नोटों को छाप करके हम इकोनॉमी को रिवाइव करें। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही था। आप Sitharaman के इस बयान के बारे में क्या सोचते हैं, हमें अपना ओपिनियन जरूर बताइए।